हालो स्ट्टूडेंट चलिए आज एक नया टॉपिक लेकर हम लोग आया है ब्लड को लेकर यूमन ब्लड एक टॉपिक है लोग कवर करेंगे इसमें पहला पॉइंट हम बोल रहे है रख्त एक सहयोजी उत्तक है सहयोजी उत्तक का मतलब वाग एक ऐसा पैसको हमारे पूरे बॉड़ी को करता है जोड कर रखने वाले उत्तक को भी का जाता है कि दूसरा पॉइंट बोले हैं कि ब्लड एक प्रकार का प्राकृति कोलाइड है कोलाइड क्या है आपके मिस्ट्री में देख चुक है कोलाइड मतलब क्या हुआ इस सिदा से एक्जामपल कर सकते हैं एक ऐसा पदा जिसको छानने के पसचा ताब उसको पूरा नहीं छान सकते सब्सक्राण कि कुछ जैसकर चाहे चाहते हैं तो चाह पती रहा जाता घूज तो पूरा पूरी नहीं छन युख जाएगा ऐसेоном को जाता है तो यह प्रकार का नेच्वर कोलाइट से प्राकृतिक पॉलाइट से आगे पड़ते हैं नेक्ट पॉइंट के दरब ब्लड का पीएच वेल्लू जो होता है एक फिक्स होता है वह 7.4 जो एक छार होता है जो चार के फॉर्म होता है कि साथ से अधिक जाएगा तो वह अमल होता है तो इसका रेंज है 7.3 से 7.5 के बीच में होता है मानभ मेल में यदि हम बलड की कल पना करें तो 5.5 please एक मेल के बॉड़ी में होता है और से में 5 लिटर बलड होता है इसका रेंज है साथ चार से 6 लिटर यदि अथात का है तो कूल भार का 6 से 10 परतिशत यदि को लिटर की नमेरे बोड़ी में रहता है कि आगे मेर में Sol Natade क्रोंट पूरा कॉष्क ब्लड का निर्मान जो होता है हम लोग के बॉड़ी में यह कोई इम्ड्रियो है ब्रूर है मां के गर में जो बच्चा पल रहा है ब्रूर को कहते हैं जो ब्रूर है उसमें ब्रों में ब्लड बनता है और जो ब्रों में रॉक है को हम लोग ब्लड के ब्लडीedel है ज्मह हमारे प्लाध का हो रहता वह ब्लड को भाग में एक ब्लड कि के बाता है या तिल्ली भी का जाता है तो ब्लड जो हता है वो इस्प्लीन में रहता है इसलिए इसको इस्प्लीन को हम लोग ब्लड बैंक भी कहते हैं और याड भी कहते हैं मतलब ब्लड जा करके वहां जमा रहता है वो कब्र भी कहते है जो भी सेल्स डैमेज होता है जो भी सेल्स मरता ह तुए नेज्ट धे अगला है पृक्त का दिया वाytes ही भी लल्ट का लाल रंका होता है युब सब्सक्राइब जबहाएं mea 15.8 अभाइंख मेरा होता है λέग की एक आइरन सस्राइब है जिसका आड़ आए मयों को मारता है तो उसका चोट अधिक लगेगा और महिला मारती है तो चोट कम लगेगा क्योंकि महिला के बॉड़ी में आयरन की कम ही उसका बॉड़ी कॉमल है नॉर्मल रेंज है कि महिला में देखिएगा तो 14 गराम रिपोर्टिंग अभी जबी आता है और 13 गराम आता है और डिलोईशन में 107 गरें सकोनें की कोशिच न्रड़ी मुख्यता दो परकार के एक स्वपरसंट भलड का कमपोनेंट हम लोग देखते हैं तो ब्लड मुख्यता दो परकार के कमपोनेंट से मिल करवनी होती है एक होता है हमारा blood plasma जो 55 परतिशत रहता है और एक होता है हमारा blood sales जो 45 परतिशत रहता है blood sales के बारे में next class में हम लोग देखेंगे उसमें तीन प्रकार का sale होता है और भी कई sales है RBC है WBC और platelet से next है कि blood जो है हमारे body में एक रास्ति के द्वारा एक नली के द्वारा क्या होता है कि हमारे body में दोड़ता है जिसको हम लोग blood का परिवान या पिर परिशंच्रन कहते हैं जिसके बारे में एक वैग्जानिक तो इसका नौन पर William Harvey William Harvey ने blood के परिशंच्रन की खोज की थी परिशंच्रन के बारे में बताया था इसके काम एक और है कि पोशक पदार्थों का परिवहन करता है हम लोग जो भी खाते हैं तो हमारे बोड़ी में पोशक पदार्थ क्या होता है एक अस्थान से दूसरे अस्थान जाता है इसका वो क्या करता है परिवहन करता है आगे है यह ब्लड क्या करता है हमारे बोड़ी में गै परिवहन करता है तो यह कुछ हमारे ब्लड के बेसिक टर्म थे बेसिक पॉइंट सब्सक्राइब के इंटर 11-12 के चापरों के लिए या फिर हम कल भी बताया थे नेक्ट पहले वाले सब्सक्राइब के लिए यह ज्यादा पॉइंट आपका आते रहता है तो इसको यह बार नौट कर लिए चलिए धन्यवाद कि अग्याइब